आप देख सकते हैं मेरा मैदा का पुआ कितना अच्छा खस्ता बन चुका है। देखिए एकदम लरम लरम है, खस्ता है, आप देख सकते हैं। दोस्तों आप सौ ग्राम मैदा में दस आदमी को Malpua खिला सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितना जल्दी कितना अच्छा बन चुका है मेरा Malpua. इसलिए दोस्तों एक बार ज़रूर इस प्रकार से बनाइए। आप देख सकते हैं कि कितना खास्ता बना हुआ है। दोस्तों आज हम बनाएंगे Malpua बिना फुलाए हुए मैदा से। झटपट घोरेंगे और झटपट बनाएंगे। आप देख सकते हैं हम पुआ बनाने के लिए लिए हैं हम सौ ग्राम मैदा और सौ ग्राम चीनी है, आप देख सकते हैं। दोस्तों तो हम अपना मैदा को दूसरा बड़ा कटोरा में रख लेते हैं कि घोरने में दिक्कत ना हो। आप देख सकते हैं चीनी को भी डाल लेंगे। दोस्तों इसे पानी डाल के इस प्रकार से हम घोर लेंगे। आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं मेरा मैदा कितना अच्छा से घोरा चुका है। अगर सौ ग्राम मैदा सौ ग्राम चीनी हो तो आप उसमें आप डालें डेढ़ सौ ग्राम पानी। एक बार पर सौ ग्राम डालें, फिर बाद में पचास ग्राम डालकर अच्छी तरह से मिलाएं। मेरा कढ़ाई गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे रिफाइंड। आप देख सकते हैं मेरा तेल गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे जो हमने मैदा के लिए घोल तैयार किया है वो। आप देख सकते हैं कितना खिला खिला मेरा पुआ है। इसी प्रकार से उल्टे देख सकते हैं कचौड़ी जैसा मेरा मैदा का पुआ है। इस प्रकार से एक बार जरूर बनाइए दोस्तों। थोड़ा सा इसे अभी और लाल करेंगे। आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं मेरा पुआ कितना अच्छा से लाल हो चुका है। इसका तेल इस प्रकार से गार लेना है क्योंकि पुआ में बहुत तेल पिए रहता है। आप देख सकते हैं इसको इस प्रकार से हम गार लेंगे अच्छी से सब तेल को। इसी प्रकार से हम सबको छान लेंगे।